अब धीरे धीरे निकल कर आ रहा है कि राष्ट्रपति पुतिन के साथ कौन खड़ा है और राष्ट्रपति पुतिन के विरोध में कौन खड़ा है। दो ग्रुप यहाँ पर बन चुके हैं। जानेंगे जिनपिंग ने कौन सा संदेश भेजकर दुनिया को डराया है। तो वहीं इन सब के बीच में सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है, भारतीय PM मोदी के व्हाट्सएप संदेश जब पाकिस्तानियों और यूएई के लोगों के मोबाइल में पहुंचे तो वो चौंक गए हैं। जानेंगे क्या है मामला, आखिरकार ये सब कुछ क्या हुआ है और इन विदेशियों के अंदर क्यों उथल-पुथल मची है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। रूस में व्लादिमीर पुतिन पांचवी बार राष्ट्रपति बन गए। हमने आपको बताया 27% वोटों के साथ चुनाव में जीत गए और अगर कार्यकाल पूरा करते हैं तो रूस के 200 सालों के इतिहास में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले नेता बन जाएंगे। अब बधाइयों का मामला था, पुतिन ने अपने संदेश में क्या कहा ये हमने आपको बता दिया। उसके बाद दुनिया बैठी थी ये देखने के लिए कि कौन-कौन से देश बधाई देते हैं। पुतिन को एक बार फिर से राष्ट्राध्यक्ष बनने के बाद उनके साथी देशों की तरफ से बधाई मिलने शुरू हो गए और इसी क्रम में भारत से PM मोदी ने सोमवार को पुतिन को अगले छह साल के लिए फिर से रूसी राष्ट्रपति चुने जाने पर बधाई दिया। PM मोदी ने एक्स पर पोस्ट करके कहा कि रूसी संघ के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने जाने पर व्लादिमीर पुतिन को हार्दिक बधाई। आने वाले सालों में भारत और रूस के बीच रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने के लिए मिलकर काम करने के लिए तत्पर हूं। चीनी राष्ट्रपति ने भी यहां पर व्लादिमीर पुतिन को फिर से राष्ट्रपति चुने जाने पर बधाई दी, लेकिन यहाँ पर उन्होंने क्या कहा, सी ने जो कहा है वो दुनिया कान लगाकर बैठी हुई। सी ने अपने बधाई संदेश में कहा कि हाल के सालों में रूसी लोगों ने एकजुट होकर चुनौतियों पर काबू पाया है, राष्ट्रीय विकास और पुनरुद्धार की राह पर लगातार प्रगति की है। आपका फिर से निर्वाचन पूरी तरह से आपके प्रति रूसी लोगों के समर्थन को दिखलाता है। मेरा मानना है कि आपके नेतृत्व में रूस राष्ट्रीय विकास और निर्माण में और अधिक उपलब्धियां हासिल करेगा। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन आपसी संबंधों के विकास को बहुत महत्व देता है और नए युग में चीन रूस व्यापक रणनीतिक साझेदारी के साथ मिलकर स्वस्थ, स्थिर और गहन विकास को बढ़ावा देंगे और हमारी नो लिमिट वाली दोस्ती रहेगी। अब ये जो चीज़ है ना, नो लिमिट वाली दोस्ती, ये चीज़ थोड़ी सी डराने वाली हो सकती है। हालांकि इसके दो पहलू हैं, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा था कि सिर्फ एक कदम दूर है Full scale world war three से रूस और नाटो अगर यहाँ पर लड़ते हैं तो। इस बात को राष्ट्रपति पुतिन ने साफ किया था अपने भाषण में। तब जब वर्ल्ड वार की बात आई थी तो वर्ल्ड वार में क्या होता है कि ग्रुप बन जाते हैं, कौन किसके तरफ है कौन किसके तरफ नहीं है। यहाँ पर चाइना ने अपने संदेश में ये दिखलाने की कोशिश करी है कि अगर युद्ध की नीति आती है तो हम तुम्हारे साथ रहेंगे। नो लिमिट का मतलब होता है कि किसी भी हाल में दोस्ती के लिए कोई लिमिट नहीं। तो अगर विश्व युद्ध छिड़ता है तो हो सकता है यहाँ चाइना एक पाले में आकर खड़ा हो जाए। दुनिया के देश डर भी रहे हैं। स्क्रीन पर मिंट की एक खबर देखिए कि कल की डेट में चाइना, रूस और ईरान एक साथ आ सकते हैं और जब ईरान एक साथ आ जाएगा तो ये तीनों मिलकर विध्वंसक बन सकते हैं। वैसे आपको बता दें, बधाई संदेश देने में उत्तर कोरिया भी आगे है, यानी कि उत्तर कोरिया भी यहाँ पीछे नहीं रहेगा अगर युद्ध की नौबत आती है तो। खैर, यहाँ पर रॉयटर की एक खबर देख सकते हैं, जिस खबर में ये कहा जा रहा है कि यूरोपीय यूनियन से लेकर हर कोई ने यहाँ पर ये कहा कि ये जो इलेक्शन हुआ है ये इलेक्शन झूठा है, ये इलेक्शन सच्चा नहीं है, इसलिए न तो ये फेयर है न ही क्लियर है, हम तो इसे खारिज करते हैं। जर्मनी ने भी इस इलेक्शन को खारिज ही किया है। वहीं पुतिन का कहना है कि मैंने सतासी प्रतिशत वोट लाया है और फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप क्या सोच रहे हो या दुनिया क्या सोच रही है। खैर, एक बात तो तय है कि आने वाले समय में कई सारी चीज़ें निकल कर सामने जरूर आएंगी। ग्लोबल टाइम्स की एक रिपोर्ट को देख सकते हैं, जिस रिपोर्ट में ये कहा गया कि पुतिन एक बार फिर से जीत चुके हैं, इसलिए अब रूस और चाइना साथ मिलकर काम करेंगे, साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट देखिए। ये जो हमारे जो सांसद हैं शशि थरूर, उनके द्वारा है। इन्होंने इलेक्शन कमीशन को एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है और सिर्फ स्क्रीनशॉट ही नहीं शेयर किया है, इन्होंने इलेक्शन कमीशन से मांग की है एक्शन की और कहा है कि इस मामले में एक्शन लीजिए। अब मामला क्या था आपको याद होगा, कुछ दिन पहले PM मोदी की तरफ से एक व्हाट्सएप मैसेज ज़्यादातर भारतीयों के मोबाइल नंबर पर पहुंचा और इस व्हाट्सएप मैसेज का नाम था विकसित भारत संपर्क और यहां पर नागरिकों से मांगा गया था फीडबैक और साथ ही साथ सरकार की योजनाओं के बारे में भी बताया गया था कि हम प्रधानमंत्री आवास योजना, के अलावे बिजली, पानी, एलपीजी के लिए भी सुविधाएं देते हैं, फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट दे रहे हैं आयुष्मान भारत भारत योजना के तहत। और इसके अलावे किसानों को भी मदद कर रहे हैं, महिलाओं को मातृवंदन योजना से लाभ पहुंचा रहे हैं। तो ये सब कुछ यहाँ पर हो रहा है, आप हमें फीडबैक दीजिए। अब इस चीज़ को स्क्रीन पर जो ये आप लेटर देख रहे हैं, इसी चीज़ को शेयर किया गया और शेयर करने के बाद कहा गया कांग्रेस केरला की तरफ से, स्क्रीन पर आप पोस्ट देखिए, इन्होंने कहा कि इस मॉर्निंग हमें भारतीयों को मिला व्हाट्सएप पर ये मैसेज, ये फीडबैक की बात करते हैं, लेकिन पीडीएफ में सिर्फ एक पॉलिटिकल एजेंडा है, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। और इसी चीज़ को यहाँ पर रीट्वीट करते हुए शशि थरूर ने भी इलेक्शन कमीशन से मांग की। पर यहाँ पर चौंकाने वाली बात हो गई, टाइम्स नाउ की एक रिपोर्ट को देखिए जिसमें कहा गया कि बीजेपी को हमारा नंबर कैसे मिला, ये यूएई और पाकिस्तान के नागरिक पूछ रहे हैं। कई सारे ऐसे यूएई और पाकिस्तान के नागरिक हैं जिनके मोबाइल पर PM मोदी का ये सरप्राइज व्हाट्सएप मैसेज गया। स्क्रीन पर जो ये स्क्रीनशॉट शेयर किया गया है इसमें आप देख सकते हैं एंथनी जे परमल ये हैं, इन्होंने शेयर किया। इन्होंने कहा कि विदेशों में भी कई लोगों को PM मोदी के ये व्हाट्सएप संदेश मिले हैं। इन्होंने जो शेयर किया उसमें कई सारे कमेंट हैं कि हाँ जी मुझे मिले हैं और मैं तो यूके का नेशनल हूँ, पाकिस्तानी हूँ, लेकिन मुझे कैसे मिल गए। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। फिलहाल यहाँ पर मेटा से ये इन्होंने पूछा है कि बताओ जी ऐसा कैसे हो सकता है, इसे रिपोर्ट करो, इसे ब्लॉक करो वगैरह वगैरह। पर सवाल ये उठता है कि क्या ऐसा हुआ है। पहली बात तो ये कि ये खुद में एक जांच का विषय बन जाएगा कि क्या विदेशों में विदेशियों के नंबर पे भी गए हैं। दूसरा सवाल ये उठता है कि या तो वो कभी भारत आए हों, उनके नंबर किसी डेटा फॉर्म में स्टोर हों, या फिर क्या ये जो एक खबर आई थी चाइना ने तेरह सौ सिम कार्ड भेजे, क्या इस तरह की कोई घटना इससे जुड़ी हुई है। अब ये सारी चीज़ें तो आने वाले समय या किसी जांच के बाद ही पता चलेगी कि क्या ये सब कुछ झूठ फैलाया जा रहा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।